नमस्कार दोस्तो यूर्स ओन चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तो आज के वीडियो में हम आपको थोड़ा रिव्यू दिखाएंगे यह अहुजा का अम्प्लिफायर वी आर टू फिप्टी एम तो दोस्तो यह एक डाइसो बाड का मोनो चैनल लेवल्स तो उसके बाद आप दे सकते हैं यह सेलेक्टर स्विच इससे आप यूनिट ड्राइवर और बॉक्स ड्राइवर में सेलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि यह अगर बॉक्स ड्राइवर पर होगा तो उसमें लो फ्रिकेंसी ज्यादा होती है जिससे हमारे यूनिट ड्रा तो आप यहां सी इसको रिसेट कर सेकते हैं तो यह आपने देखी लिए दोस्तों फ्रंट का व्यू इसके साथ यह काफी मैटल के हैंडल लगे होते हैं क्यूंकि अहुजा के एंप्लिफायर जो है काफी हैवी होती है कि इन में दो ट्रांसवर्मंस होते हैं एक मेन अगया तो यह आप देख सकते हैं इसमें लीड जो है काफी बड़ी है क्वाल्टी के उसके साथ ही यह फ्यूज सॉकेट तो उसके बाद यह 12 बोल्ट की यह कार बैटरी पर भी चलता है यो कि बहुत अच्छी बात है लेकिन यह 24 बोल्ट पर चलता है तो इसके लिए यह मै आप देख सकते हैं इसको यह अर्थिंग के लिए पॉइंट दिया होता है क्योंकि अगर आप सिस्टम में हम नोईस यह इस तरह की कोई नोईस आ रही है तो उसके लिए उसके बाद यह रैड गलर की स्ट्रीप आप देख सकते हैं इसमें हम लाइन मैचिंग जो स्पीकर्स क्योंकि इसमें सत्टरों सोब Bulτ के इस तरह का जो है अहूजा का का आप देख सकते हैं उनि ड्राइबर इसमें चला सकते हैं क्योंकि अलग डिजाइन का होता है उसके बाद आगे आप देख सकते हैं 보sein कि रेस पिल्ऐ कामवं और ओम लिखा हुए इस पे आप दूसरे तो आप उस तरह के चार जो है इस पे आप चला सकते हैं एये इंपूट सेंस्टिविटी के लिए सेलेकटर दिया हुआ है तो आप इसकूज है उसके उसने कितने इपुत तो आप कोई भीý माइक इंपुर्ट नहीं है तो अगर आपको इस सकते हैं तो इसके बात है यहिए सकते हैं यह पुराने वाले amplifier में आपने देखा होगे कि वो बाहर की तरफ जो है 30 पचुंजा ट्रांजिस्टर लगे होते थे तो आजकल इन्होंने अंदर की तरफ मौस्पेट लगाए होगे हैं तो उसके बाद दोस्तों यह मैंने निए साथ वाट का एक युनि ड्राइवर है तो आप इस पर चार लगा सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और जिन्ह दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि